अमरूद का सीज़न चल रहा है और मार्केट में इतने मस्त मस्त अमरूद आ रहे हैं। अमरूद के सीज़न में amrood ki chutney नहीं बनाई तो क्या बनाया? तो चलिए आज बनाते हैं amrood ki chutney. तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए अमरूद। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं अमरूद और ये बहुत ही मीठे और टेस्टी अमरूद थे, एकदम फ्रेश। तो मैंने फटाफट से एक अमरूद ले लिया और उसको पीसेस में कट कर लिया है। इसके बहुत छोटे पीसेस नहीं करने हैं हमें, इतने बड़े बड़े पीसेस होंगे तो भी चलेगा। और अब हम ले लेंगे एक मिक्सचर जार और ये छोटा वाला जार लिया है मैंने जिसके अंदर हम चटनी बनाते हैं, वो वाला लेना है। और अब उसके अंदर मैंने डाल दिए हैं अमरूद के पीसेस, तीन से चार पुदीना के पत्ते, एक चम्मच भुना हुआ जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च और एक हरी मिर्च को मैंने पीसेस करके डाला है। और अब एक छोटी चम्मच भर के लेंगे काला नमक और सेम मेजरमेंट लेंगे वाइट नमक। चटनी थोड़ी खट्टी मीठी होगी तभी अच्छी लगेगी, तो इसके अंदर डाला है मैंने दो चम्मच गुड़ और एक चम्मच नींबू का रस और ये लास्ट में मैंने धनिया डाला है। और अब उसको पीस लेना है, तो इसका हमें एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। तो अब इसको पीस लेते हैं। मैंने यहाँ पे अभी पानी ऐड नहीं किया है, मैं पानी बाद में ऐड करूँगी। हमें पहले इसको ऐसे ही क्रश करना है, थोड़ा सा क्रश हो जाए उसके बाद हम उसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच इतना पानी ऐड किया है और इसको अच्छे से पीस लिया है। पहले से ही पानी ऐड करेंगे तो हमारी ये चटनी एकदम स्मूथ नहीं बनेगी। तो ये देखिए हमारी amrood ki chutney बनके एकदम रेडी है। इसको आप रोटी, नान या फिर अपने कोई भी फेवरेट स्नैक्स के साथ एंजॉय कर सकते हो। खट्टी मीठी तीखी amrood ki chutney टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।